Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए Cybersecurity अपने आप में एक बहुत ही जबरदस्त और फ्यूचर वाला टर्म है। लास्ट टू लास्ट ईयर भी मैंने स्टॉक के बारे में बात करी थी और Cybersecurity की जब बात आती है ना, देखिए कोई भी स्टॉक हो, जब आप उसको फंडामेंटली देखते हो, समझते हो, खास करके IT sector से जुड़े हुए स्टॉक्स, न केवल सर्विस प्रोवाइडर बल्कि जैसे कि कॉन्सेप्ट देखा होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग, Cybersecurity और उसके अलावा Internet of Things IoT। जब भी आप बात करते हो ना इन टर्म्स को, इन टर्म्स को एक मैं कहूँगा लेमैन को समझ आता है, लेकिन वो लोग जो इन सेक्टर से जुड़े हुए हैं, जो Cybersecurity को पहचानते हैं, और मैं तो आजकल ये कहूँगा कि आजकल हर कोई इंडिया में इंटरनेट से जुड़ा हुआ है। Most of the population internet से जुड़ी हुई है, चाहे वो फेसबुक के जरिए, चाहे वो व्हाट्सएप के जरिए। तो Cybersecurity का कितना इंपॉर्टेंस हो चुका है आज की डेट में। क्या होता है, आपके फोन से सारी चीजें लिंक्ड है, इवन आपके फोन का डेटा भी आप देखिए सिंक होता है, वेब पे सिंक होता है, इंटरनेट पे सिंक होता है। आपके फोन की सारी इंफॉर्मेशन इंटरनेट पे अवेलेबल होती है। आपका फोन कोई भी कहीं से भी एक्सेस कर ले कर सकता है। अगर आप देखो एंड्रॉइड में और आईओएस में सिक्योरिटी की बात की जाए तो लोग, आपने देखा होगा कि महंगे महंगे आईफोन खरीदते हैं। क्यों खरीदते हैं? Because there is a difference in the security levels, और लोग उन सिक्योरिटी लेवल के लिए पैसा देते हैं। इस बात को सोचिए, समझिए कि लोग आईफोन क्यों खरीदते हैं, एंड्रॉइड क्यों नहीं खरीदते। आप सोचते होंगे कि एंड्रॉइड सस्ता है फिर भी लोग नहीं खरीदते। बहुत बड़ा एक फैक्टर है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं यहाँ पे। देखिए सिक्योरिटी का, वो Cybersecurity बहुत इंपॉर्टेंस है। जिन लोगों को अपने डाटा के साथ कोई वो नहीं है, लेकिन आजकल तो सब कुछ आपके पैसे भी, आपका अकाउंट भी आपके फोन से जुड़ा हुआ है, तो अब इसकी वैल्यू आपको समझ में धीरे धीरे आएगी। और ऐसे ही एक स्टॉक जुड़ा हुआ, मात्र तीन रुपए का स्टॉक था। जब हमने लास्ट टाइम पे बात करी थी उस टाइम पे पांच के आसपास था, गिर के काफी नीचे भी मार्च की गिरावट में तीन रुपए के आसपास तक चला गया। लेकिन पिछले आठ नौ महीने में स्टॉक की जब आप हालत देखोगे ना, तब आपको कि भैया ये कहां चला गया है। आज ये स्टॉक हमारे रडार में क्यों आया? जैसे ये स्टॉक आज हमने इसकी एक न्यूज देखी थी, Telefonica partners with Subex for next gen fraud prevention. मतलब अगली जनरेशन, ये Telefónica कंपनी नहीं, बाहर की कंपनी है, इंडिया की नहीं। इसने subex के साथ एक पार्टनरशिप करी थी और आज जैसी ये इंफॉर्मेशन आई तो मैं यहाँ पे इस स्टॉक को ले लेके आया, क्योंकि लास्ट टू लास्ट जब मैंने स्टॉक के बारे में थोड़ा सा वीडियो बताया था और डिटेल आपके आपको बताई थी इसके बारे में, तो तब भी मैंने यहाँ पे उस टाइम पे Telefónica के साथ ही इसने कुछ डील साइन की थी, तब हम आपके लिए वो वीडियो लेके आए थे। कुछ तो कुछ हरकत हुई थी Telefónica के साथ ही इन्होंने कोई डील साइन की थी और अभी फिर से ये Telefónica के साथ नेक्स्ट जनरेशन फ्रॉड डिटेक्शन की बात कर रहा है। जैसे हम कह रहे हैं ना Cybersecurity, Cybersecurity में पचास तरीके के फ्रॉड आपके फोन के साथ हो सकते हैं। तो आप सोचिए समझिए तो कितना इंपॉर्टेंस कॉन्सेप्ट है। अभी कॉन्सेप्ट पे जा रहे हैं, अभी स्टॉक की बात नहीं करें, कॉन्सेप्ट की बात आ रहे हैं। अब इस स्टॉक को देखोगे, इस स्टॉक में अभी तक मुझे कुछ भी खास नहीं लगता। इस स्टॉक में जो भी होल्डिंग्स है ना, वो बड़े-बड़े लोगों की होल्डिंग है, मतलब उन बड़े-बड़े लोगों की जो कि दो लाख से ज्यादा पैसा लगाए होते हैं, दो लाख से छोटे वाले नहीं, दो लाख से ज्यादा लगा रखा है जिसने भी यहाँ पे लगा रखा है। देखिए फंडामेंटल्स बिल्कुल ही खत्म, सोलह सौ करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन हो चुका है, यानी कि पिछले कुछ टाइम में इस स्टॉक ने एक सौ साठ करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन पिछले नौ दस महीनों में ये सोलह सौ करोड़ हो चुका है। और आप ये देखिए पंद्रह करोड़ का कंपनी के ऊपर उधार है, प्रॉफिट सेल्स अभी सब कुछ आप मान के चलिए फंडामेंटल्स बिल्कुल ही जीरो मैं कहूंगा। लेकिन इस स्टॉक की बात करोगे तो प्रमोटर होल्डिंग नहीं, इसमें जो लोग हैं वो दो हज़ार ऐसे लोग हैं जिन्होंने यहाँ पे दो लाख से ज्यादा पैसा लगाया है। जरा सोचिए, मतलब बहुत मिला जुला स्टॉक है, बहुत सारे लोग मिलकर इस कंपनी को चला रहे हैं। इनकी अड़तालीस पॉइंट नाइन वन परसेंट की होल्डिंग है। लेकिन रिटेल निवेशक भी subex में अच्छे से सत्तासी हजार रिटेल निवेशक यहाँ पे हैं, सत्तासी हजार रिटेल निवेशक। लेकिन ये स्टॉक अभी मैं जब आपके इसके टेक्निकल पे लेके चलूंगा तो फिर से आपको कुछ समझाने की कोशिश करूंगा, कुछ दिखाने की कोशिश करूंगा। उससे पहले जरा subex सिक्योर की वेबसाइट पे आप जाइए, देखिए कंपनी काम क्या करती है। IoT यानी कि फ्यूचर का term, IoT internet of things. अगर आप इस टर्म को जानते हो तो भली भांति जानते होंगे कि क्या कुछ आने वाले टाइम पे होने वाला है। आपके घर की सारी डिवाइसेस, चाहे आपकी लाइट्स हो, चाहे आपका फ्रिज हो, चाहे आपका टीवी हो, चाहे आपके घर में कोई भी चीज हो, आपके गीजर्स हो, आपके एसी हो, सब कुछ इंटरनेट से कनेक्ट होने वाला है, ताकि आप उसको अपने मोबाइल फोन से ही कंट्रोल कर पाए। ये सारा IoT है, चाहे आपकी पानी की मोटर तक क्यों ना हो, इस तरीके से ये चीजें आगे इवॉल्व हो रही है। Each and every device will be connected with internet and you can control your home from a single device and a single app आपके फोन से। सोचिए तो कितनी बड़ी सिक्योरिटी, आपके घर की पूरी सिक्योरिटी, मतलब ये IoT सिक्योरिटी ओवरव्यू, ये सब इसका काम है। तो अब आपको क्या यार, हाँ भाई ये तो खतरनाक फ्यूचर का शेयर है। लेकिन आज ये स्टॉक ऐसी मेरी रडार में आया क्योंकि अभी कुछ कमेंट्स मेरे पास आए कि subex के बारे में कुछ बताइए, तो मैं ये आपको इसके लिए डिटेल बता रहा हूं। साथ के साथ जब लास्ट ईयर हमने ये क्रिएट किया था तो बहुत सारे कमेंट मेरे पास आए थे, भाई आपका subex तो यहाँ पहुंच गया, भाई हमारा कहां से subex. इस वीडियो में ये लास्ट ईयर हमने अप्रैल दो हज़ार उन्नीस पे क्रिएट किया था, तब ये पांच रुपए का शेयर हुआ करता था। तब भी इसने Telefónica के साथ कुछ पार्टनरशिप करी थी Cybersecurity के लिए, तब ये वीडियो हम आपके लिए लेके आए थे। अगर इस वीडियो को तसल्ली से आप देखते हो तो यहाँ पे क्लियरली आपको कहा कि फंडामेंटल्स बिल्कुल खत्म है, बस डील साइन है और आगे जो कॉन्सेप्ट है Cybersecurity का वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज अभी अगर जैसे मैं अभी भी क्लियरली आपको कह रहा हूँ कि फंडामेंटल्स बिल्कुल ही मुझे खत्म दिखे, लेकिन जो Cybersecurity की टर्म है वो मुझे और IoT की टर्म है और IoT सिक्योरिटी की टर्म है वो उन्होंने मुझे यहाँ पे अट्रैक्ट किया इस शेयर की तरफ। और अगर अभी की सिचुएशन में मैं देखूं तो स्टॉक कहाँ है जरा देखिए। आज के टाइम में मार्च के लो पे ये तीन रुपए से भी नीचे गिर गया था। हमने जब लास्ट टाइम पे वीडियो क्रिएट किया था तब तो 2019 अप्रैल इस टाइम के हिसाब से था। देखिए उसके बाद इसने लगातार अपर सर्किट मारे, फिर फ्लैट रहा, डाउन गया, देखिए डाउन गया। लेकिन अब इस स्टॉक से जो मैं आपको लर्निंग देने वाला हूं ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस स्टॉक में भी आप इसको देखो तसल्ली से, चाहे इस करेक्शन को देखो, चाहे इस करेक्शन को देखो, चाहे इस करेक्शन को देखो या फिर इस करेक्शन को देखो। आप देखिए, मैं आपको एक बात कहता हूं, स्टॉक छोटा हो या बड़ा हो, Penny Stock हो, दो रुपए का स्टॉक हो, पांच रुपए का हो, दस रुपए का, एक चीज हमेशा याद रखना, स्टॉक अगर आप खरीदना चाहते हो तो always buy in up trend. और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर वो मोमेंटम पे हो तो बढ़िया। और सबसे पहली बात आपके लिए गोल को डिसाइड करें। अगर जैसे अगर इस शेयर को, मैंने ये शेयर नहीं खरीदा, मैं आपको क्लियरली बता रहा हूं, अगर मैं इस शेयर को खरीदना चाहूं तो हमेशा मेरा तो एक मानना होता है, चाहे बड़ा शेयर छोटा शेयर, एक बार ये देखो कि स्टॉक अप ट्रेंड में आया कि नहीं आया। अब इस स्टॉक को आप तसल्ली से देखोगे ये लेवल था, लेकिन हाँ जो ये करेक्शन आई है जो कि दस रुपए के लेवल तक आ गई थी, आठ रुपए के आसपास की, इस करेक्शन का रेजोल्यूशन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। मैं आपको क्यों कहता हूं कि आप ट्रेंड और करेक्शन रेजोल्यूशन, क्योंकि जब आप देखो ये आपका इंपल्स करेक्शन, इंपल्स करेक्शन, आपको पता है भाई स्टॉक अप ट्रेंड में आ चुका है। उसके बाद जब ये करेक्शन आती है ना तो यहां पे ये रिजॉल्व जैसे होता है, आपका स्टॉप लॉस बिल्कुल मिनिमम होता है। जैसे कि ये लेवल, जैसे कि ये लेवल देखिए, जैसे कि ये लेवल, तो स्टॉप लॉस मिनिमम होता है। और स्टॉप लॉस जब मिनिमम होता है ना तो वो सबसे अच्छी बात होती है, क्योंकि आपका रिस्क मिनिमम है। Always think about the risk associated with your investment, with your trade, always. ये एक रिटेल निवेशक हमेशा मिस करता है, क्योंकि वो ब्लाइंडली इन्वेस्ट करना चाहता है। वो चाहता है मैं एक महीने, एक साल, एक हफ्ते के अंदर करोड़पति बन जाऊंगा। लेकिन अगर आप एक प्रैक्टिकल अप्रोच से चलो Stock Market में, प्रैक्टिकल अप्रोच समझ रहे हो, प्रैक्टिकल अप्रोच मतलब आपको पॉजिटिविटी की तो आप सोच रहे हो, लेकिन what you will do if things will go against you, समझे इस बात को। अगर चीजें आपके अगेंस्ट हो जाती है तो आप क्या करोगे? आप नॉर्मल जब जिंदगी भी जीते हो तो उस हिसाब से भी आप ये सोचते हो कि अगर कल को कुछ हो जाए तो मेरे पास एक मेडिकल इंश्योरेंस होना चाहिए, ताकि एक्सीडेंटल काइंड ऑफ इंश्योरेंस, या फिर एक मेरे पास टर्म प्लान होना चाहिए ताकि मेरे फैमिली को यहाँ पे जो है सपोर्ट मिले कल को फाइनेंशियल लेवल पे। तो इस तरीके से हर कोई सोचता है कुछ भी हो जाए मेरे पास ये चीजें होनी चाहिए, मेडिकल इंश्योरेंस, टर्म इंश्योरेंस। वो फ्यूचर के पर्सपेक्टिव से सोचता जरूर है, लेकिन अगर अनहोनी घटी तो वो क्या कर रहा है। अगर आप असल जिंदगी में इस तरीके से चीजें सोचते हो तो फिर आप Stock Market के लिए एक परफेक्ट इंसान हो, क्योंकि Stock Market भी मान के चलिए बिल्कुल जिंदगी की तरह अगर कुछ हो जाए तो क्या करने वाले हो। अगर आप ब्लाइंडली चल रहे हो प्लान करके, देखिए चीजें आप प्लान करने के बाद भी कुछ चीजें अनहोनी जब होती है तो वो Stock Market में भी, बट यहाँ पे आप निकल सकते हो, यहाँ पे चीजें आप निकल सकते हो टाइमली। कभी भूल गए तो वो अलग बात है, बट यहाँ पे अगर आप प्रॉपर प्लान के साथ, रिस्क मैनेजमेंट के साथ चीजें चलाओगे तो मार्केट आपको हमेशा पैसा कमा के देगी। ये देखिए, इसीलिए ये कहां से पैंतीस रुपए, तीन रुपए के नीचे दो रुपए अस्सी के लेवल से पैंतीस रुपए तक पहुंच रहा, मतलब सोचे आप कहोगे यार, लेकिन इन लेवल्स पे खरीदना थोड़ा सा रिस्की जरूर था, बट कोई टेस्ट ट्रेड यहाँ पे लेगा कि हाँ भाई पहली करेक्शन आई है, दूसरी करेक्शन और स्ट्रेंथ, तीसरी करेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट। देखिए कहां तक गया शेयर। अब आपको यार ऐसे लेवल पे जाना, बट ऐसे शेयर्स में आपने अक्सर देखा होगा कि अपर सर्किट लगते हैं, लोअर सर्किट लगते हैं, लेकिन subex के शेयर में जो पहली बार अपर सर्किट लगने लग गए ना, उसके बाद आप देखिए इतने ज्यादा यहाँ पे अपर सर्किट देखिए, कभी-कभी लोअर सर्किट भी ये देखिए, लेकिन एक बार आपने देखा होगा कि बुलिश क्रॉस डेली पे बन चुका है, फिर ये करेक्शन देखिए, करेक्शन हमेशा 50 20 50 20 के आसपास आई हमेशा। जरा देखिए, अब आप हो गया तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर फिर से ये करेक्शन रिजॉल्व होती है तो मुझे फिर से मौका मिलेगा एंट्री का। डेफिनेटली फिर से करेक्शन जैसे रिजॉल्व होगी तो आपका स्टॉप लॉस आपके पास होगा और फिर आपको एंट्री का मौका मिल जाएगा। तो इस तरीके से, और अपने गोल को सबसे पहले डिसाइड कर ले कि आप करना क्या चाहते हो। अगर कोई यहाँ पे पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहा है और पोजीशन बना रहा था वीकली के बेसिस पे, तो उसकी पोजीशन कहां तक पहुंच चुकी है आज की डेट में। चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को। उम्मीद करता हूं आपको समझ में जरूर आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। चैनल अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और Cybersecurity, IoT, AI, artificial intelligence, machine learning, ये फ्यूचर के टॉपिक है और कंपनीज ने काम करना स्टार्ट भी कर दिया अच्छे से। And thank you, thank you for watching the video.